तो और मेरे भाई लोग क्या हाल है यार तो आज के स्टूडियो में बात करेंगे गेम प्ले रिकॉर्डिंग के बारे में तो काफी सारे लोग ऐसे हैं जो गेम प्ले रिकॉर्ड करना चाहते हैं जो चाहते ही कि अपना gameplay record करे यूट्यूब पे upload करे या फिर अपने दोस्तों को दिखाए लेकिन तुम लोग जब gameplay record करने जाते हो तो ज़ादातर लोगों का game जो है वो lag करता है जो screen recording होती है उसमें game जो है अटक अटक के चलता है जिस वजे से अगर तुम अच्छा खासा game खिलते हो तो भी तुमारा जो gameplay हो पुरा की पुरा एकदम बेकार सा दिखता है तो आज के इस video में इसी बारे में बात करेंगे कि किस तरीक से screen recording की जाती है जिससे कि आपका game जो है वो lag नहीं करे और एकदम smooth सा gameplay आपका record हो जो की देखने में भी अच्छा लगे और लोग अगर कोई देखता है तो उसको पसंद आए तो वीडियो में आगे में इस पर एक छोटी से request है चैनल को subscribe करो पास में एक bell icon आएगा उसको भी दबा देना और इस video के उपर कुछ अच्छा सा comment करना जिसका भी comment मुझे सबसे best लगेगा उसको मैं next video में shout out दूँगा तो चलो फिर वीडियो की तरफ बढ़ते है तो गईस देखो दो चीज़ों होती जिस वज़े से आपका जो gameplay है वो lag करता है पहली चीज़ तो यह कि जब आप gameplay record कर रहे हो तो उस टाइम पे आपको background में कोई भी app को नहीं run करना है अगर आपके background में कोई app चल रही हो तो उसको हटा अगर आपके background में कोई app चलेगी तो उस वज़े से आपके phone के उपर ज्यादा load पड़ेगा और उस वज़े से आपका जो game है वो lag करने लगेगा तो बात करते हैं दूसरी चीज़ के बारे में तो हम क्या करते है screen recorder को download करते है और सीधे recording चालू कर देते है जिस वज़े से क् default setting होती screen recorder की उसी setting में आपका जो gameplay है वो record होने लग जाता है और उस वज़े से आपका phone जो है वो lag करता है क्यूंकि जो screen recorder होते है वो full HD को भी support करते है तो जो setting होती है वो अलग होती है और आपके phone की capacity है वो कम होती है तो आज के इस video में आपको यहीं बताऊंगा कि कौन सी perfect setting होती है जिसमें कि आपका gameplay जो है वो बहुती smooth तरीके से record हो और किसी भी तरीके का lag आपको देखने को नहीं मिले तो मैं जो recorder यूज करता हूँ उसका नाम है screen recorder यह आप देखलो यह वाला screen recorder मैं यूज करता हूँ अपने videos को record करने में और अभी आप थोड़ी दर पहले जो पर settings को option आएगा तो settings में छेट चार करना बहुत ज़ादा जरूरी है क्योंकि हमको अपने phone के हिसाब से recording चाहिए ऐसा नहीं कि full HD में record किये जा रहे है और अपना phone जो हीट कर रहा है और दिक्कत आने लगती है तो अपने को क्या करना है सबसे पहले settings में जाना है उसके ready select करके रखा है इसी को select करना अगर आपका phone जो है वो 4GB RAM वाला है तो ये वाला जो recording है वो perfect रहेगे आपके लिए HD में recording होती है अगर आप ये 1280 x 720p रखते हो तो उसके बाद नीचे option आएगा landscape और ये orientation वाला है तो orientation में अपने को landscape रखना है उसके बाद में आगे चलते है bit rate bit rate बहुत ज़्यादा important है इसको ज़्यादा नहीं रखना और कम भी नहीं रखना है अगर आपका phone 4GB RAM वाला है अच्छा processor है तो 10 रख सकते हो आप अगर ठीक टाक phone है तो 8 Mbps रखना मैं 8 Mbps पर रखता हूँ तो मेरा game जो बहुत smooth चलता है और बहुत अच्छे से record हो जात करेगा आपको 30 fps पर record करना है game ठीक है 30 fps पर रखना उसके बाद नीचे आपको option आएगा audio recording का तो audio recording को enable करना है उसके बाद में audio bit rate की बात करे तो 128 Kbps रखना है उसके बाद में और नीचे आओगे तो channel आपको stereo रखना है और नीचे आओगे तो यहाँ पर audio source internal audio रखना है internal audio select करके रखना उसके बाद में और नीचे आते तो यहाँ पर और सारे option से लेकिन अपने जो काम के थे वो अपने select कर लिए तो यह सारे option आप select करके रखना जैसा जैसा मैंने बताया है वैसा वैसा करना उसके बाद जब game record करके देखोगे तो 99% chance है कि आपका game lag नहीं होगा यह मेरी guarantee है क्योंकि मैं अपने खुद के phone में record करता हूँ मेरे phone की बात की जाए तो मेरे पास जो पुराना realme का phone आता था realme 2 pro वो है तो realme 2 pro में इतनी अच्छे recording हो रही है तो आपके इसमें तो और अच्छे recording हो जाएगी तो बस यही बताना था कि कौन सी setting होती ही जिससे कि आपका जो game है वो बहुत अच्छे से record हो एकदम lag free game चले ठीके तो इस settings को try करके देखना और फिर मुझे comment करके जरूर बताना कि आपका game कैसा चल रहा है तो इस video में इतना ही बताना था अगर video अच्छा लगाओ तो video को like करो channel पे नए हो तो subscribe कर देना पास में एक bell icon आए